एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं फिर UP triple S C P E T दो हज़ार इक्कीस प्लस एस एस सी जी डी का जो दो हज़ार इक्कीस में पेपर होने वाला है उसके बारे में चर्चा पर चर्चा करेंगे। तो अगर आप पूछो आज सर टॉपिक कौन सा होगा, तो आज का टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में। आज हम लोग चार चीज़ें कवर करने, तीन चीज़ें कवर करने वाले हैं। कौन कौन सी? तो NITI aayog, उसके बाद yojna aayog, फिर चौथा जो है वो niyojan samiti. तो इतनी तीन चीज़ों को कवर करेंगे। अगले वीडियो में आपकी पूरी पंचवर्षीय योजना कवर कर ली जाएगी। बस आपको का, का क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ से जुड़ जाइए, आपको एक के बाद एक सारे वीडियो मिलते रहेंगे। बस ये है यार, थोड़ा टाइपिंग करने में खुद ही टाइप करना पड़ता है, खुद ही क्वेश्चन बनाना पड़ता है, तो इससे थोड़ा क्या होती है, प्रॉब्लम होती है, थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। लेकिन चिंता मत कीजिए, आपके पेपर होने से पहले आपका पूरा सिलेबस कवर करवा लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करें पीडीएफ की, तो इन सभी पीडीएफ को आप बिल्कुल मुफ्त प्राप्त कर सकते हैं। कहाँ पर? तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है और काफ़ी सारे प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, वहाँ से जाके आप सारे वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न, अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र जो पुस्तक है उसके लेखक हैं आपके चाणक्य। कौन है? चाणक्य हैं। उसके बाद अगर आप पूछ आपसे पूछ ले the wealth of nation, wealth है, सॉरी यहाँ पे बेल्ट है, ये बेल्थ है, the wealth of nation पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये कौन है? ये है आपके एडम स्मिथ। कौन है? Adam Smith. ठीक है, इसको आप थोड़ा सा सुधार लीजिएगा, ये वेल्थ ऑफ नेशन है, द वेल्थ ऑफ नेशन, ये बेल्ट नहीं है। ठीक है, थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है क्योंकि खुद ही करना पड़ता है, तो समझिए थोड़ा सा। अगला दिया हुआ है अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो अर्थशास्त्र का जो जनक है वो कहा जाता है एडम स्मिथ को। किसको कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? तो एडम स्मिथ को कहा जाता है। अगर आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अगर आप विश्वास करके ये वीडियो देख रहे हैं, तो यहाँ से एक भी प्रश्न छूट के नहीं जाने वाला है। बस आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए वीडियो को, जिससे हमें भी प्रोत्साहन मिलता रहे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न जो है वो बोल रहा है अर्थशास्त्र पुस्तक का, एक मिनट, अर्थशास्त्र पुस्तक में किसका वर्णन मिलता है? तो मौर्य वंश की राजनीति का वर्णन मिलता है। कौन सी? जिसको अर्थशास्त्र को किसने लिखा था? चाणक्य ने लिखा था। तो अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? Chanakya. The wealth of nation के कौन है? Adam Smith. अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? एडम स्मिथ को कहा जाता है। ठीक है, अब पूछ लिया अर्थशास्त्र पुस्तक में किसका वर्णन मिलता है? तो मौर्य वंश की राजनीति का मिलता है। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है कि सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन किस देश में आया? तो सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन जो है वो रूस में आया था। क्या सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन रूस में आया था? अगर आपसे पूछ ले सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन रूस में कब लाया गया, तो जो लाया गया था वो है 1920 में। रूस में आर्थिक नियोजन कब लाया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों 1920 में क्या लाया गया था? आर्थिक नियोजन लाया गया था। अगर आपसे पूछ ले भारत में आर्थिक नियोजन की अवधारणा कहाँ से ली गई, तो भारत में जो है आर्थिक नियोजन की अवधारणा जो है वो रूस से ली गई है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपसे पूछ ले भारत में सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन की बात कहाँ की गई है, तो भारत में सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन की जो बात है वो की गई है the planet economy for India. क्या? The planet economy for India, ठीक है, उस एक पुस्तक है उसमें की गई। अगर आपसे पूछ ले the planet economy for India के लेखक कौन है, तो इसके लेखक जो है वो है एम एम विश्व, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, एम, एक मिनट ये थोड़ा, हाँ, एम विश्वेश्वरैया। कौन है? एम विश्वेश्वरैया, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला पूछ ले अगर आपसे कि the planet economy for India पुस्तक कब आई, तो ये आई थी सन 1934 में। कब मेरे प्यारे दोस्तों? 1934 में ये पुस्तक यहाँ पे आई थी। अगर आपसे पूछ ले कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन कब हुआ, तो 1938 में हुआ। अभी आपको पता चल जाएगा कांग्रेस का हरिपुरा, हरिपुरा अधिवेशन इसमें क्यों इंपॉर्टेंट है, तो ये अभी आपको पता चल जाएगा। तो कब बताएं पूछे अगर आपसे तो बता देना 1938 में। अगर आपसे पूछ ले कांग्रेस हरिपुर, कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे, तो उस समय के अध्यक्ष जो थे वो थे सुभाष चंद्र बोस। क्या कौन थे? सुभाष चंद्र बोस, बोस थे। कहाँ के अध्यक्ष थे? तो कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन के थे। अगर आपसे पूछ ले राष्ट्रीय niyojan samiti की स्थापना कब हुई, तब हुई मेरे प्यारे दोस्तों 1938 में। देखिए 1938, 1938 रिलेशन शुरू हो गया, अभी पूरा कंफर्म हो जाएगा। ठीक है, पूछ ले अगर राष्ट्रीय niyojan samiti के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो आपको बताना है इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगर आपसे पूछ ले राष्ट्रीय niyojan samiti की स्थापना कहाँ हुई, तो आपको बताना है कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में। अब आपको समझ में आया कि पिछले, पीछे आपको क्यों बताया गया कि कांग्रेस का अधिवेशन कब हुआ था। तो आपको याद रखना कांग्रेस का के हरिपुरा अधिवेशन का जो हरिपुरा अधिवेशन हुआ था वो हुआ था 1938 में। ठीक है, उसके अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे। अब अगर आपसे पूछ ले राष्ट्रीय niyojan samiti के अध्यक्ष कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो राष्ट्रीय niyojan samiti कब बनाई गई? 1938 में। कहाँ बनाई गई? तो कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में। ठीक है, बॉम्बे प्लान कब आया? तो ये आया था 1944 में। कब आया था मेरे प्यारे दोस्तों? तो 1944 में आया था। अगर आपसे पूछ ले बॉम्बे प्लान क्या है, तो इसमें 8 उद्योगपतियों के द्वारा बनाया गया एक प्लान था, उसी को कहा गया बॉम्बे प्लान। ठीक है, अब आपसे पूछ ले yojna aayog की स्थापना कब हुई, तो मेरे प्यारे दोस्तों yojna aayog की स्थापना हुई थी 15 मार्च 1950 में। अगर आपसे पूछ ले yojna aayog कैसा निकाय है, तो yojna aayog जो है वो गैर संवैधानिक निकाय है। कौन सा था? गैर संवैधानिक निकाय था। अगर आपसे पूछ ले yojna aayog का उद्देश्य क्या था, तो yojna aayog का उद्देश्य जो था वो था देश की आर्थिक समृद्धि एवं विकास के लिए योजना बनाना। क्या? देश की आर्थिक समृद्धि एवं विकास के लिए योजना बनाना। ठीक है, आप सभी को समझ में आ रहा है मेरे प्यारे दोस्तों, तो फटाफट लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, yojna aayog के पदेन अध्यक्ष कौन होते, का पदेन अध्यक्ष कौन होता था? तो जो yojna aayog का प्रधान पदेन अध्यक्ष होता था वो होता था प्रधानमंत्री। अगर आपसे पूछ ले yojna aayog के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। अगर आपसे पूछ ले yojna aayog के पहले उपाध्यक्ष कौन थे, तो गुलजारी लाल नंदा थे। कौन थे? गुलजारी लाल नंदा जी थे। ठीक है, अगला आपसे पूछ ले NITI aayog की स्थापना की घोषणा कब की गई, तो 15 अगस्त 2014 में। आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे घोषणा की बात की जा रही है, किसकी घोषणा की बात की जा रही है, ना कि आपसे यहाँ पे स्थापना की बात की जा रही। तो घोषणा कब की गई थी, तो 15 अगस्त 2014 में की गई थी। NITI aayog की स्थापना कब की गई, तो अब अगर आपसे पूछे स्थापना कब की गई, तो अब आप लगाएंगे 1 जनवरी 2015 को। कब मेरे प्यारे दोस्तों, तो 1 जनवरी 2015 को आपको लगाना है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका दिया है, NITI aayog का पूरा नाम क्या है? NITI aayog का पूरा नाम क्या है, तो NITI aayog का पूरा नाम है national institution for transforming India. क्या? National institution for transforming India, ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है। क्या है? फुल फॉर्म है NITI aayog का। ठीक है, किसका? NITI aayog का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. ठीक है, आपको समझ में आ गया। फिर अगला आपसे पूछ ले NITI aayog, NITI aayog किस रूप में कार्य करता है, तो NITI aayog जो है प्रधानमंत्री के थिंक टैंक के रूप में काम करता है। किसके रूप में? प्रधानमंत्री के थिंक टैंक के रूप में काम करता है। अगर आपसे पूछ ले NITI aayog के अध्यक्ष कौन हुए, तो NITI aayog के जो पहले अध्यक्ष हुए उनका नाम है नरेंद्र मोदी साहब, जो आपके इस वक्त प्रधानमंत्री हैं। अगर पूछ ले NITI aayog के प्रधान, NITI aayog का पदेन अध्यक्ष कौन होता है, तो वो होते हैं प्रधानमंत्री। ठीक है, अगर आपसे पूछ ले NITI aayog के उपाध्यक्ष कौन है, तो इस समय जो उपाध्यक्ष हैं ये हैं राजीव कुमार। कौन है? आपके राजीव कुमार हैं। अगर पूछ ले NITI aayog के सीईओ कौन है, तो आपको बताना है सीईओ कौन है, अमिताभ, अमिताभ कांत। कौन? अमिताभ कांत। ठीक है, अमिताभ कांत हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपके लिए महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सारे, लेकिन आपको क्या ध्यान रखना है, इसका अगला भी वीडियो आएगा, अगला पार्ट भी आएगा। तो ये भाग एक था, अभी आप अगले बार में हम लोग कवर करेंगे पंचवर्षीय योजनाएं जितने भी हुई हैं सबको टोटल कवर कर लेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है, वीडियो को शेयर कर देना है। ठीक है, और जो पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं वो Telegram ग्रुप से खटाखट जुड़ जाएँ, आपको वहाँ पर पीडीएफ तुरंत मिल जाएगी। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तो अब आप चिंता मत कीजिए, अगला वीडियो हो सकता है आपका अभी दोपहर तक या फिर शाम तक जो है आपका वीडियो एक और पड़ जाएगा। किसका पड़ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, तो वो उसके लिए आप लोग इंतज़ार कीजिए, हो सकता है उसे लाइव चला दें, लेकिन फिर भी चलिए इंतज़ार करते हैं अगले वीडियो के लिए। तब फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।